नमस्कार, Aasan Pal के इस एपिसोड में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपने अपने घर में अपराजिता का पौधा लगा रखा है और आप ढेर सारे उसमें फूल चाहते हैं, आप चाहते हैं बहुत सारे उसमें फूल हों, फूलों से हमारा पौधा भरा रहे, बेल भरी रहे, गमला भरा रहे, तो इसके लिए एक ज़रूरी ट्रिक आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो में शुरू से अंत तक ज़रूर बने रहिए। चैनल पर यदि नए हैं तो Aasan Pal चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। हम आपको बताना चाहते हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा फूल चाहते हैं, इसका लाभ चाहते हैं, तो आपको सबसे पहले ध्यान देने वाली बात यह है कि आप जैसा कि स्क्रीन पर देख रहे हैं, आपके पास कोई सी भी अपराजिता हो तो इसकी फलियां लगना शुरू हो जाता है। तो जब भी आपके पौधे पर इस तरह की ये फलियां लगना शुरू हो जाती हैं, ये मटर जैसी फलियाँ होती हैं, लेकिन इसके अंदर जो दाने होते हैं वो चपटे चपटे दाने होते हैं, उड़द या मूंग जैसे दाने होते हैं, मतलब वो चपटे होते हैं। तो इस तरीके की इसकी फलियाँ और अंदर के बीज होते हैं। तो आपके पौधे पर जब भी फलियां लगना शुरू हो जाएं, आपको बीज की ज़रूरत नहीं है, आपको फूलों की ज़रूरत ज़्यादा है, तो आप उन फलियों को अलग कर दें। यदि आप अपनी फलियों को अलग कर देते हैं पौधे की, तो आपका पौधा है वो ज़्यादा से ज़्यादा फूल देने लगता है। आप किसी विशेष कारण से यदि उनके बीजों को इकट्ठा करना चाहते हैं, तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, तो इस तरह की लाइट येलो जो फलियाँ हो जाती हैं, यानी अच्छी तरह से पक जाती हैं, तभी आप फलियों को तोड़ें। यदि आपको फूल ज़्यादा चाहिए तो हरे कलर की जो फलियां हैं उनको तोड़कर अलग कर दें। जब फलियां पक जाती हैं तो जैसा स्क्रीन पर आप देख रहे हैं इस तरीके की फलियां होती हैं और ये अपने आप से चटक भी जाती हैं। तो जब ये फलियां अच्छे से सूख जाएं तो सूखने के बाद ही आप इन्हें जल्दी से निकाल लें। यदि ज़्यादा समय तक ये पौधे पर रहेंगी तो ये फलियाँ हैं तो ये अपने आप से चटक जाती हैं और इसके जो बीज होते हैं वह अपने आप से ये बिखर जाते हैं। तो आपको यदि बीज संभालने की ज़रूरत है, यदि आपको चाहिए है आयुर्वेदिक लाभ उठाने के लिए या नए प्लांट के लिए, नए प्लांट्स के लिए, तो आप इन बीजों को सुरक्षित रख लें। और यदि आप फूल ढेर सारे चाहते हैं भगवान को चढ़ाने के लिए, इसके आयुर्वेदिक इसके गुणों का लाभ उठाने के लिए, तो आप हरी फलियों को तोड़ दें। तो आप देखेंगे कि आपके जो पौधा है तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा आपकी फ्लावरिंग होगी। जानकारी कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you for watching.